आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ यह बहुत ही जल्दी से बनने वाली आलू मेती और मटर की सबजी तो चलिए शुरू करते हैं तो यहांपर सबसे पहले में कराई में दो से तीन बड़े चमच आ काय करें हूं और उसी के साथ में अद्ग we करें गे थोड़ा सा जीरा जीरा अद्ग करने के बाद यहांपर हम अदगे पोतेटो और इन्हें थोड़ी देडे घ्रक करेंगे इसमें पतेटोस को रोस करने के साथ साथ्ण हापे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पिंक सौल्ट एन रेड चिली पावडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए ऐसा करने से पतेटोस में चिली एंड सौल्ट का टेस्ट आ जाएगा तो वह ऐसा फिका फिका नहीं अबे मैंने पोटेटो को अबार फो तो फाइव मिनिट के लिए स्टाफ राइ कर लिया है और अबे मैं यहां पर एड़ करूंगी मेथी यह जो मेथी है मैंने पहले से लेकर वाश करके कट करके फ्रीज करके रखी हुई थी ऐसा करने से आप अपनी जो आलू मेथी मतर की सब अब यहां पर स्ट्रेट वे यूज कर रही हूँ तो इसे साथ साथ बस हिलाते रहेंगे और कवर करके इसे कुक करेंगे आपको इसमें पानी डालने की जूरुत नहीं पड़ेगी साथ ही मैं यहां पर एड़ कर रही हूँ थोड़ा सा तर्मरिक हल्थी पावडर तो आलू यहां पर अच्छी तरह से डाल कर मिक्स कर लेंगे अलू जो है मोर दन हाफ कुखो गए है अभी मैं इस पॉंट पर एड़ कर रही हूं मतर यहां पर मैंने फ्रोजन मतर लिये हैं आप फ्रेश मेटर भी यूज कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं आलू मिती में आपके मतर ज यहां पर मैं थोड़ा सा पिंक सौर्ट और एड़ कर रहे हूं मुझे थोड़ा सा सौर्ट कम लगा है तोवर्ड्स दे एंड कीप द फ्लेम ओन मीडियम एंड इसे हिला हिला कर धीरे धीरे रोस्ट कीजिए और इसकी जो स्मेल है इट विल बी सो अमेजिंग पर पर विल खूर्ट का अधिरे ड Васई मीडियम आपके वाइस परने दिद दूर्ट केसे लगें है और आप मुझे कमेंग पर बता सकते हैं कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी तो चलिए यह यमी मेथी आलू मटर की सबजी जो है बनकर रेडी है आप इसे ट्राइ कीजिए I will see you next time with something nice, new and exciting Till then, take care